अब अपने दर्शापोई आज में आपको वाक्ति करने के सरल उपाई बताओंगा। अपने घर के मुख्यलवार के बाहर या दुकान के मुख्यलवार के बाहर घोले की नाथ श्यूर्शत में लगाने से उस ठाण से गुड़ा हुआ वाक्त भूई जो जाता है। और आक्षिन प्रगती में आ रही बाजाई भी समाफ्त हो जाती है। नेकिन इत्वास का ग्यान अचाहिए कि यह नाल गोले के पैसे प्रास्तो की गुरुप से ही जिरा हुआ होना चाहिए। दर्शको इसे करका जदी ज़र के लिखनवार के बाद एक तरफ तुसी का पोड़ा और एक तरफ केले का प्रेड लगाया जाए तो इससे भी उन ज़र के अंदर के सभी वाक्ति दोष्ट समाफ्त हो जाता है। दर्शको जने किसे भी दुखान के दोनों और गनपदी बगवान की मुट्पी लगाई जाए तो उससे उन दुखान की विखनी कई दुना बढ़ जाती है और सभी वाक्ति दोष्ट समाफ्त हो जाता है। इस तरह से गनपदी बगवान की मुट्पी लगने से एक गनपदी बगवान की दरस्टी बुखान की बाहर की दरफ रहेगी। और एक गनपदी बगवान की दरस्टी बुखान की अंदर की दरफ रहेगी। दक सको उपाई भी बाग मैं आज मैंने आपको वाद तुलोष ब्रोजर में के बहुत ही आसाँ उपाई बताए आई भी